बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वेलकम टू my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ pizza dough की रेसिपी, जिसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए होंगी ये नोट डाउन कर लें। self-rising flour है मेरे पास, आ, ये 1.5 केजी है और इसका फुल पैकेट मैं यूज़ करूँगी। और साथ में लिया एक bowl, one and half tablespoon of dry yeast, three tablespoon of olive oil, two tablespoon of sugar और साथ में one and half tablespoon of salt. और साथ में इसमें जाएगा Lukewarm water, नीम गर्म पानी। और चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो ये चीज़ें आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने one third cup of water, lukewarm water, नीम गर्म पानी थोड़ा सा ले लिया था, एक चौथाई कप। और इसमें डालेंगे ईस्ट और शुगर। शुगर की जगह पे आप लोग हनी भी यूज़ कर सकते हैं, टू टेबल स्पून शुगर, और अगर आपने हनी डालना है तो भी two tablespoon of honey. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे, तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से फ्लफ अप हो सके या डिज़ोल्व हो सके। ईस्ट जो है उसको डिज़ोल्व होने में थोड़ा टाइम लगता है। और अगर आप देखें कि आपका ईस्ट का बबल्स वगैरह नहीं बने तो इसका मतलब है वो आपका पिज़्ज़ा और Dough जो है वो भी नहीं फ्लफ अप, फ्लफ अप नहीं होगी, वो फूलेगी नहीं। तो आप इसको चार पाँच मिनट के लिए छोड़ दें, जब ये अच्छे से फैल जाए तो फिर आप इसको कर लें। अब ये है कि यहाँ पे हम डालेंगे self-rising flour, और self-rising flour अगर ना हो तो आप प्लेन Flour भी यूज़ कर सकते हैं, मैदा। तो जस्ट प्लेन जो Flour है या मैदा है उसको एक खुले बर्तन में डाल लिए मैंने, और साथ में मैंने डाला है यहाँ पे salt. Salt मैंने डाला था one and half tablespoon, क्योंकि ये वन पॉइंट फाइव के जी है तो एक के जी से थोड़ा ज़्यादा है, तो one tablespoon and half tablespoon नमक जाएगा। नमक को मैंने अच्छे से मिक्स करके मिडल में जगह बना ली है। और अब ये जो मैंने शुगर का और ड्राई ईस्ट का मैंने मिक्सचर तैयार किया था, आप देख सकते हैं इसमें बबल बने हुए हैं।
इसको अब अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे आटे के अंदर। Self-rising flour में ऑलरेडी थोड़ा बहुत जो है वो फूलने वाला इन्होंने एजेंट डाला होता है तो वो ऑलरेडी थोड़ा सा वो ख़ुद ही फ्लफ अप होता है। तो साथ मैंने ये डाला था यहाँ पे ईस्ट जो है वो मैंने डाला था one and half tablespoon yeast use किया था। और salt भी मैंने इतना यूज़ किया था और suger मैंने टू टेबल स्पून यूज़ की थी। अब इसको अच्छी तरह से आपने 10 मिनट 15 मिनट जितनी देर भी आप गूंद सकते हैं, गूंद के ऑयल लगा के इसको क्लिंग फिल्म लगा देनी है और रख देना दो घंटे के लिए गर्म जगह पे। मैंने पाँच मिनट के लिए अपने ओवन को हीट अप किया था और उसमें रख दिया था। पहले हीट अप कर लें, फिर ओवन को बंद करके ऊपर क्लिंग फिल्म लगा के तो या कोई भी गर्म कपड़ा इसको अच्छी तरह से लपेट के आप इसको ओवन के अंदर रखते हैं। क्योंकि यहाँ पे सर्दी होती है यूके में और यूके में आपको पता सर्दी की वजह से फिर ये ठीक नहीं बनता। तो मैंने ओवन के अंदर रखा था। अब जो बाकी का ऑयल है वो इस पर डाल के अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब ये तैयार है यूज़ करने के लिए। बस इस ऑयल को मिक्स करना है और ये अब रेडी है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं काइंडली मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ में लगे bell icon को ज़रूर प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं या क्वांटिटी है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी पिज़्ज़े की। और पिज़्ज़े की फ़ुल रेसिपी भी इंशाअल्लाह मैं जल्दी डाल दूँगी नेक्स्ट। ओके, अल्लाह हाफिज़।